Google Pixel seven A के लॉन्च के बाद हमें ये तो समझ में आ गया है कि गूगल ने इस डिवाइस को अच्छे specs, design and premium features के साथ लॉन्च किया है। तो चलिए जानते हैं इस डिवाइस के बारे में इस वीडियो में। एंड गाइज, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है इसकी। So Google Pixel seven A जो है एक ही वेरिएंट में आपको मिलेगा, that is eight G B एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज के साथ, रैम आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। एंड इस डिवाइस का प्राइस अभी इंडिया में तैंतालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। एंड अगर अभी आप फ्लिपकार्ट से बाय करते हो तो कुछ ना कुछ एक दो ऑफर मिल जाएगा। एंड इसका सेम प्राइस है जैसा आपका पिक्सल सिक्स ए जो लॉन्च के टाइम में रखा गया तो वैसा ही प्राइस है। आपको बॉक्स में आपको मिलेगा U S B type C से टाइप सी का केबल एंड एक क्विक स्विच अडेप्टर मिल जाएगा। इसका जो डिज़ाइन है ये जो बहुत रिफ्रेश है, नया है एंड मुझे डिज़ाइन बहुत पसंद आया। डिस्प्ले जो इसको प्रोटेक्शन मिलता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन है। इसके रियर पैनल बैक साइड की बात करें तो कैमरा के ऊपर एंड नीचे प्लास्टिक है, फ्रेम इसका एल्युमिनियम है एंड कैमरा का जो बैंड है वो अपग्रेडेड नज़र आता है, जो कि आपका पिक्सल सेवन सीरीज के जैसा ही है। आपका ये जो कैमरा का बैंड है उसमें दो कैमरा आपको मिल रहे हैं जो कि पूरा मेटल का है, जो कि अच्छा लगता है, राउंडेड मेटल फ्रेम का है। सो ये डिवाइस देखने में बड़ा कूल सा नज़र आता है, रिफ्रेश सा लुक है। पिक्सल सेवन ए में आपको I P sixty seven का वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंट मिल जा रहा है एंड इसका जो डिज़ाइन है, जो लुक है एंड जो फील है वो प्रीमियम है। अगर आप कंपैरिजन करोगे इसका पिक्सल सिक्स ए जो आपका ओल्डर डिवाइस था। अल्सो इस डिवाइस में डिस्प्ले को भी अपग्रेड किया गया है। इसमें आपको मिल जाएगा नाइन्टी हर्ट्ज का refresh rate, six point one inch का इसका ओलेड डिस्प्ले है जो कि सपोर्ट करता है एच डी आर प्लेबैक को। इस डिवाइस में आपको एंड्रॉयड थर्टीन मिल जाएगा। एंड किन लोगों के लिए डिवाइस है तो मैं डेफिनेटली कहूँगा, जैसा कि इसमें आपको प्रोसेसर है आपको मिल रहा है गूगल पिक्सल सेवन ए में टेंसर जी टू। ये प्रोसेसर जो है आपके premium device like Pixel seven या पिक्सल सेवन प्रो में है। It means अगर आप फोटोग्राफी के लिए मोबाइल लेना चाहते हो डेफिनेटली आप इसको चूज़ कर सकते हो। इसमें आपको एट जी बी रैम मिल रहा है। स्पेशल बात यह है कि गूगल जो आपका पिक्सल ए सीरीज़ में जितने भी डिवाइस आते थे उसमें या तो चार जी बी रैम होता था या तो छः जी बी रैम होता था, लेकिन इस डिवाइस में आपको मिल रहा है आठ जी बी रैम। इसका कैमरा जो है वो भी है, रियर में डबल कैमरा है जिसमें आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का आपको प्राइमरी कैमरा है ओ I S के साथ एंड आपको थर्टीन मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल रहा है एंड फ्रंट में थर्टीन मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल रहा है जो कि कैमरा के लिए बेस्ट है। आप यूज़ करोगे तो आपको समझ में आएगा। एंड जैसा कि मैंने बताया गूगल में इसमें आपको जो प्रोसेसर मिल रहा है टेंसर जी टू मिल रहा है, जो कि आपके कैमरा के जो फीचर जैसे अनब्लर हो गया, फोटो ऐप हो गया, फास्टर नाइट साइट हो गया, long exposure modes हो गया, ये सब आपको मिल जा रहा है। मतलब फोटोग्राफी के लिए आप इसको डेफिनेटली चूज़ कर सकते हैं, जो कि आपको पिक्सल सिक्स ए में नहीं मिलता था। बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो इसमें आपको मिल रहा है चार हज़ार तीन सौ पचासी एम ए एच का, लेकिन थोड़ा सा कम है क्योंकि पिक्सल सिक्स ए में आपको मिलता था चौवालीस सौ दस एम ए एच का बैटरी। एंड इस डिवाइस में आपको मिल जाएगा wireless charging. Google Pixel seven A में आपको सॉलिड अपग्रेड मिला है अगर आप कंपेयर करोगे पिक्सल सिक्स ए से। इसका आपका लुक एंड फील दोनों प्रीमियम है। डिज़ाइन की बात करें एंड फीचर्स की बात करें तो बहुत कुछ इसमें ऐड किया गया है। So what do you think about Google Pixel seven A? Guys, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। मैं हूं A K Deep and you are watching this video on my YouTube channel Deep's Tech. मिलता हूं दूसरे वीडियो में दूसरे प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखें। Take care, bye bye.